How to fix Instagram story music feature not available problem तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने मुबाइल में अपने इंस्टेग्राम एकाउंट पे इस प्राबलिम को सॉल्फ कर सकते हैं जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास music का feature जो है available है और यहाँ पे जो है मैंने किसे इसे available करवाया है मैं आपको बताऊंगा और आप भी वीडियो के अंतर इसे जो है अपने mobile में अपने Instagram में आप पाएंगे ठीक है तो दोस्ता देखें यहाँ पे आपको क्या करना है सबसे पहले तो दोस्ता आपको क्या करना है यहाँ पे आपको दो काम करना है ठीक है यहाँ पे देखें सबसे पहले आपको क्या करना है आपको जाना है अपने mobile का यहाँ पे इसे आपको जो है सबसे पहले तो Instagram को जो है uninstall कर देना है आप uninstall app info पे जाके कर सकते हो या फिर setting में जाके application management में जाके धून के कर सकते हो या फिर dialect clicker की कर सकते हो ठीक है यहाँ से आप uninstall कर सकते है या फिर दोस्तों आप simply चले जाएए अपने instagram यहाँ पे play store में चले जाएए play store में जाने के बाद में आपको यहाँ से भी आप जो है instagram को uninstall कर सकेंगे तो यहाँ पे ढून लीचे सबसे पहले और सबसे पहले तो इसे आपको uninstall करना है तो जैसे यह uninstall हो जाता है उसके बाद आपको क्या करना है आपको यहाँ पे एक app आपको search करना है, ठीक है, चलिए आपको यहाँ पर एक application install करना है, ठीक है, जिसका नाम है Secured VPN, तो चलिए हम playstore में चले जाते हैं और यहाँ से हम search करते हैं, Secured VPN, तो यहाँ पर Secured VPN आपको search करना है, और Secured VPN search करने के बाद में आपको इसे install करना है, ठीक है, इसे आपको install कर कर देता हूं एक बार और आपको मैं दिखाता हूं इंस्टोल करकी कि आपको exactly क्या करना है ठीक है तो चलि कुछ दिर वेट करते हैं और इसे मैं इंस्टोल कर देता हूं यहां पर अब इंस्टोल करने के बाद में इसे ओपन करके आपको क्या कुछ करना मैं आपको आगे बता तो यहां पर इंस्टोल हो चुका है अभी यहां पर आपको कुछ सेट आप करना होगा तो दोस्तों देखिए हमारे Instagram में music का feature किसले शोनी होता है इसले शोनी होता है कि यह music का feature जो है यह एक नया feature आया होगा है और यह हर country पे available नहीं है तो इसी वज़े से सुनी होता है तो इसले हमें क्या करना होगा यह यह USA में available है और बता लीजे Malaysia में available है United Kingdom में available है तो उनका network हमें use करना होगा ठीक है उनका location हमें use करना होगा ताकि यह feature हमें जो है अपने Instagram में दिखाए पड़े तो इसके लिए आपको यह download करना है secure VPN और इससे open करना है ठीक है अभी open करने के बाद में क्या होगा दोस्तों आपको यहां पर सबसे पहले तो terms and conditions को accept करने के लिए बताया गया है तो सबसे पहले तो आपको terms and conditions को accept करना है accept करने के बाद में दोस्तों यहां पर आपको कुछ देर wait करना है checking network settings, preparing for the first connections, checking DNS server, detecting several signals अभी आपको क्या करना है दोस्तों यहां पर आपको connect पर click करना है connect पर click करने के बाद में always allow कर देना है और यहां पर सबसे उपर जो दिखाए देरा है आपको flag यहां पर click करना है आपको flag पर click करने के बाद में आपको यहां पर कम से कम 6 country का option दिखाए देरा है नेदरलेंड, France, United Kingdom, Germany, Singapore, United States अभी जो network एकदम बढ़िया है ठीक है वो network आप से लेक कर सकते हैं मैं आपको suggest करूंगा United Kingdom से लेक कीजें क्योंकि United Kingdom जो है इसमें आपका United Kingdom में यह feature available है तो इसलिए आपको United Kingdom खोलना है और यहां पर कम से कम यह जो आपका timing भाग रहा है यह timing आ जाने के बाद में क्या होगा आपका network एकदम सही से connected हो जाएगा strong network हो जाएगा उसके बाद आपको यहां पर minimize करना है और अभी जाके अपने जो अपना Instagram को अपने अनिंस्टोल किया है Instagram को आपको अभी रिंस्टोल करना है ठीक है तो चले जाए प्ले स्टोर पे प्ले स्ट करना है यहां पर तो यहां पर इंस्टोल करने के लिए दोस्तों आपको देखिए आपको यहां पर एकदम ध्यान रखने वाला बात क्या है कि Instagram अभी डाउनलोड करने पर आप जो ही United Kingdom का network इस्तेमाल कर रहे हो तो download होने के लिए आपको थोड़ा बहुत time लग सकता है ठीक ह है तो इसलिए आपको जो ही यहां पर कुछ दिर वेट करना होगा अभी देखिए मैं आपको यहां पर बताता हूं यहां पर बताता हूं यहां पर VPN पर चले जाओंगा सेक्यर VPN पर और network में बंद कर दूंगा तो यह फ्रेक से download हो जाएगा लेकिन क्या होता है दोस्तों हम download कर लेते हैं तब जो होता है बाद में VPN on करने के बाद में Instagram हम open करेंगे तब भी हमें music wizard show नहीं होता है तो इसलिए दोस्तों आपको धीरच रखना है VPN on करके ही आपको यह install करना है और VPN on करके ही आपको login करना है ठीक है तो इसलिए मैं आपको यहां पर कुछ देर जो है आ अहां पर ज्यादा से ज्यादा पांच मिनिट लग जाएगा तो कुछ देर वेट करके जो है आप कर लीचेगा क्योंकि एक बार VPN on कर लोगे VPN off कर दोगे तो बाद में फिर काम नहीं होगा फिर से आपको install करना होगा फिर से install करना होगा तो उसमें बहुत ज्यादा time चला ज देता हूं ताकि video of attack से complete हो जाए ठीक है तो यहां पर में video को post कर देता हूं तो दोस्तों यहां पर हमारा 80% 88% download हो चुका है अब कुछी देर में हम अपना instagram को open कर पाएंगे और music feature कहां से available करना है कैसे आपको देखने के लिए मिलेगा मैं आपको इस video में बताने जा रहा को आपने आज secure VPN जो है वो तो download करी लिया होगा और on भी कर लिया होगा मैं उमीद करता हूं और यहां पर instagram को install करके हम install कर रहे है 99% पहुंच चुका है अभी 100% पहुंच के हम जो है अपना instagram को open कर सकेंगे ठीक है तो दूस्तों यहां पर installed हो चुका है यह अभी हमें क्या कर रहे तो इसी वज़े से जो है दोस्तों यहां पर क्या होता है टाइम लगता है ठीक है अभी हमारा connection जो है अभी आउट country में लग रहा है मतलब बाहर देश का अभी सोची मतलब समुंदर की नीचे से सब्मरीन केबल होते होए connection जा रहा है तो कितना टाइम लगता है तो मतल यह काम कर रहा है कि नहीं ठीक है तो secure VPN में में चले जाता हूँ और यहां पर एक बार make sure कि it is working good यहां पर देख सकते है चार मिनिट हो चुका है connected है United Kingdom में ठीक है र्र कनेक्टिंग टुदा Facebook हो रहा है यहां पर तो यहां पर मेरा connect हो चुका हुआ मैं login हो चुका हूँ locked in हो चुका हूँ तो यहां पर आभ़ि क्या करना है तो इस feature को लिए हमें क्या करना है यूर story पर हम know status story पर हम सिचया करनेальная स्टोरी पर करने के बाद में camera को सबसे परर तो flip कर देता हूं क्योंकि क्यू advisors नहीं दिखाना जाए तो यहां पर allow करना है आपको यह और allow कर देना है तो यह allow होनी के बाद में दोस्तो आपको यहां पे क्요 करना है आभी आपको यहां पे फोटो पे चले जाए कोई भी एक फोटो ले लिजेगा या फिर दोस्तों आप यहां पे कोई भी फोटो को क्लिक भी कर सकते ठीक है अब यहां पर इस्टिकर पर क्लिक किजेगा स्टिकर पर क्लिक करने कर दें आप देख सकते हैं यहां पर music feature आ चुका है तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप secure VPN का इस्तमाल करके मैंने जो trick बताया इसके मदद से आप जो ही music इस्तमाल करें मैं music पर click कर देता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी सारा music आपको मिल जाता है ठीक है वो music आप यहाँ पर select कर सकते हैं music select किजिए और music select करके जो है आप post कर सकते हैं तो दोस्तों यह है बहुती बढ़िया feature जिसके मदद से आप जो है यहाँ पर बहुती cool feature का इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों यह था एक trick जिसके मदद से आप जो है आपका जो भी फीचर आपको शो नहीं हो रहा है वो शो हो जाएगा उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा थैंक्स पूर लाचिंग